हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे चैनल ecohill agri में। तो इस वीडियो में हम देखेंगे poultry का, ठीक है, poultry कल्टीवेशन है ना, तो poultry farming, poultry cultivation जो भी सब्जेक्ट है, तो उसमें जो poultry आया है ना, तो poultry का मीनिंग क्या होता है, poultry का taxonomical classification बोलो या फिर जूलॉजिकल Classification बोलो, ठीक है। अब यहाँ पे scientific Classification जब अगर हम पढ़ते हैं बायोलॉजी में, ठीक है, या फिर साइंस में, तो उसका दो टाइप हो जाता है। याद रखना, scientific Classification का दो टाइप होता है, एक जूलॉजिकल Classification, एक बॉटनिकल Classification। तो जूलॉजिकल Classification जूलॉजी से आया है वर्ड, ठीक है, तो इसमें केवल एनिमल, ह्यूमन, ये सब का हम ये जो Classification आएगा सब इसमें आएगा, ठीक है। अब जो बॉटनिकल Classification है वो जो प्लांट, क्रॉप, ठीक है, हर्ब, ये सब का इस टाइप में आएगा, यानी कि बॉटनिकल Classification, ठीक है। तो poultry क्या है, poultry बेसिकली आपका एनिमल है, तो एनिमल में कौन सा Classification होगा, जूलॉजिकल Classification, ठीक है। बॉटनिकल Classification आप कभी मत बोलना, और प्लांट में आप जूलॉजिकल Classification कभी मत बोलना। हाँ, आप scientific Classification बोल सकते हो दोनों में कि scientific Classification of poultry, ठीक है, scientific Classification of rice या फिर सीरियल क्रॉप, ऐसा बोल सकते हैं। But botanical Classification of rice होगा, ठीक है, और जूलॉजिकल Classification of poultry या फिर कैटल या फिर ह्यूमन जो भी होगा वो होगा। जूलॉजिकल Classification ऑफ ये सीरियल क्रॉप नहीं हो सकता, और botanical Classification of poultry, animal, dog, cat, ठीक है, जो भी एनिमल है उनका नहीं हो सकता। तो होप आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होगी कि बॉटनिकल Classification और आपका जूलॉजिकल Classification में डिफरेंस क्या है, बेसिक अंतर क्या है। अब हम इस वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं कि, अ, zoological Classification, taxonomical classification, scientific classification poultry का, ठीक है। जो poultry है हमारी, यानी कि जिसमें आते हैं कौन कौन, डक्स, गूज, ठीक है, फिर आपका जो कॉक, हेन, ये सब आ जाएगा, टर्की, फाउल, ये सब जो भी है, उस poultry का हम लोग Classification करेंगे, taxonomical classification करेंगे। अब जो देखते हैं हम लोग Classification कैसे करते हैं किसी भी एनिमल का, किसी भी क्रॉप का, किसी भी प्लांट का, किसी भी कैटल वगैरह का, मतलब किसी का भी Classification, scientific Classification कैसे करते हैं। पहले किंगडम, फिर फाइलम, फिर sub phylum, class, sub class, order, genus, ठीक है, फिर बॉटनिकल नेम और या फिर जूलॉजिकल नेम, साइंटिफिक नेम, जो भी आता है ऐसे करते हैं, ठीक है, ये आपको भी पता होगा। तो एक एक करके देख लेते हैं। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पे ये भी बताऊंगा कि जैसे कि किंगडम है poultry का एनिमलिया, तो एनिमलिया में क्यों आया, ठीक है, poultry बेसिकली एनिमलिया में क्यों आया। फिर आपका है फाइलम कॉर्डाटा, कॉर्डाटा क्या होता है, आपका poultry जो है कॉर्डाटा में ही क्यों आया, दूसरे किसी फाइलम ग्रुप में, सब फाइलम ग्रुप में, क्लास में, किसी और क्लास में क्यों नहीं इसको हम रखें। तो देखते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले आता है किंगडम। तो किंगडम क्या है? एनिमलिया, ठीक है। poultry का किंगडम है एनिमलिया। तो एनिमलिया क्या है? बेसिकली जो भी एनिमल होते हैं वो सबको एनिमलिया किंगडम में हम लोग रख देते हैं, ठीक है। जो भी प्लांट्स होंगे उसको प्लांटेई किंगडम में हम लोग रख देंगे, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर हो गया। poultry क्या है? एनिमल है, इसलिए इसको एनिमलिया किंगडम में हम लोग रखते हैं, ठीक है। अब आता है फाइलम। फाइलम, इसका फाइलम होता है, यानी कि poultry का फाइलम अगर पढ़ेंगे तो इसका फाइलम होता है कॉर्डाटा। फ्रेंड्स, कॉर्डाटा का मतलब होता है कि जो भी एनिमल, ठीक है, जिसके पास बैकबोन है, जैसे हम लोग के पास बैकबोन है ना, ठीक, तो जो भी एनिमल जिसके पास बैकबोन है वो कॉर्डाटा हो गया। तो poultry के पास भी बैकबोन है, तो इसलिए poultry को हम कॉर्डाटा में सब्सिट्यूट करते हैं, सॉरी कॉर्डाटा में रखते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सब फाइलम की। तो सब फाइलम होता है, poultry का सब फाइलम होता है वर्टिब्रेटा, ठीक है। वर्टिब्रेटा का मतलब जिसके पास स्पाइनल कॉर्ड हो, जिसके पास स्पाइनल कॉलम हो, ठीक है। तो जैसे कि हम लोग के पास क्या है, है नहीं है, है कि नहीं है, आप कमेंट में बताओ, ठीक है। तो poultry के पास जो है ना वो स्पाइनल कॉलम है, इसलिए poultry को वर्टिब्रेटा में रखा गया, ओके। अब क्लास की बात करें तो क्लास, इसका poultry का क्लास होता है एवेस। एवेस में, एवेस में कौन कौन आता है? एवेस में वो सारे एनिमलिया आएंगे, वो सारे एनिमलिया किंगडम के जो भी एनिमल है वो आएंगे जिनके पास फीदर है, ठीक है, जिनका जो ब्लड है वार्म ब्लड है, वार्म ब्लडेड एनिमल है, ठीक है, उनका नेचर वार्म ब्लडेड है, ठीक है। कोल्ड ब्लडेड होता है, वार्म ब्लडेड होता है, वो आपको पता होगा। फिर है वर्टिब्रेटल, ठीक है, तो वो एवेस में आएंगे। फिर फोर चैम्बर्ड हार्ट, ठीक है, जो हार्ट होता है उनका फोर चैम्बर्ड में होता है, तो वो भी एवेस में आएंगे, ठीक है। तो जो ये यानी कि poultry का जो है ना, उनके में फीदर भी होता है, उनका जो ब्लड है यानी कि उनका जो नेचर है वो वार्म ब्लडेड नेचर है। उनके पास वर्टिब्रेट्स जो है उनका वर्टिब्रेटल है एनिमल। और फिर जो उनका हार्ट है फोर चैम्बर्ड हार्ट है, यानी कि फोर चैम्बर में बटा हुआ है। अब सब क्लास अगर देखें तो सब क्लास होता है poultry का, सब क्लास क्या होता है? न्यूरोनाइट्स, ठीक है, क्या होता है? न्यूरोनाइट्स। न्यूरोनाइट्स में वो सारे एनिमल आते हैं जो कि जिनके पास टीथ नहीं होता, दांत नहीं होता, यानी कि हम लोग क्या न्यूरोनाइट है? नहीं है, ठीक है। तो इनके पास जो है चोंच है, ठीक है, क्या है? चोंच है। आप देख लो, डक उठा के देख लो, आप poultry, सॉरी poultry में किसी को भी देख लो उठा के, आप कॉक उठा के देख लो, मुर्गा मुर्गी जो भी फाउल है, जो भी आपका डक है, गूज है, ठीक है, टर्की है, सबको उठा के देख लो, किसी का भी दांत नहीं होगा, सबका चोंच होता है।
तो नियोनाइट यानी कि उनके पास टीथ नहीं होगा, ठीक है, तो वो आएंगे नियोनाइट में। अब बात करते हैं ऑर्डर की। तो poultry का दो ऑर्डर होता है बेसिकली। पहला ऑर्डर होता है गैलीफॉर्म्स, दूसरा ऑर्डर होता है अंसैरीफॉर्म, ठीक है। फिर से बोलेंगे गैलीफॉर्म, अंसैरीफॉर्म, यानी कि गैलीफॉर्म में poultry के वो सारे बर्ड आएंगे, ठीक है, जिनके पास शॉर्ट विंग हो, यानी कि पंख जो है, विंग जो है वो ज़्यादा लंबा नहीं हो, शॉर्ट हो, ठीक है, छोटी पंख हो, और लेग हो, टोज हो, यानी कि अंगूठा वगैरह, उंगली वगैरह, ठीक है, और अप, अपने जो पैर हैं उससे स्क्रैचिंग करते हो, यानी जो बॉडी है उनका या फिर मिट्टी, तो वो उसको स्क्रैच करते हो, खरोचते हो, ठीक है। तो ये आ जाएगा गैलीफॉर्म में। तो मुर्गे, मुर्गियाँ, ये सबको आप देखे होंगे अपना जो बॉडी है उनको स्क्रैच करते हुए, तो गैलीफॉर्म में वो सारे आ जाएंगे। अब अंसैरीफॉर्म में कौन आएंगे? अंसैरीफॉर्म में वो सारे बर्ड आएंगे, poultry के वो सारे बर्ड आएंगे जो कि एक्वेटिक बर्ड होते हैं, जो कि पानी में रहना पसंद करते हैं, जैसे कि जैसे कि हंस, गूज हो गया, ठीक है, जैसे कि डक्स, बत्तख हो गए, ठीक है, ये सब चीज़ यहाँ पे आएंगे। होप आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। Taxonomical classification ऑफ poultry या फिर साइंटिफिक Classification बोलो या फिर बॉटनिकल, सॉरी सॉरी बॉटनिकल नहीं बोलना है, जूलॉजिकल Classification ऑफ poultry बोलना है। तो ये तीनों होप आपको क्लियर हो गई होगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।